तो यह देखिए कल जो हमने इस पर प्राइमर किया था वह तो कंप्रीट हो गया है भी इन्होंने इस पर ब्लैक पेंट कर दिया है फोड़ा से रह गया बस यह वाला सरीया रह गया बाकी तो हो गया और मैं तब तक क्या करने लगी हूं रात की ना चाओ लखे थे एक्स्ट्रा बन ले थे तो काफी सारे रखें तो मैं बस क्या अगने लगी हूं प्याज चॉप कर लिए मैं उसके लिए और बस फ्राइग करने लगी हूं तो करते हैं तो आज में चैपरती पहले ना चाओलो के अंदर ही मिर्च और नमग दाल लेती हूं तनिया नहीं डालो फ्रिज में रखे थे ना तो थोड़ी से ठंडे हो रहे थे और थोड़ी से ना जैसे फ्रिज में जम से जाते हैं खटे से हो जाते हैं तो वैसे ही हो रहते हैं तो मैंने इसमें मिर्च डाल दी है और नमक डाल दी है नमक मैंने थोड़ा कम ही डाला है क्योंकि जब मैं गरम मसाला डाल लिया था और अच्छे से मैंने इसको हातों की हल्प से अच्छे से Vincent को Mixs कर लिया इक एक चाबल में मसाले को MS कर लिया फिर यहाँ पर नवें यह बैटरी चेक कर रहे थे inverter की जैसे कि मैंने बताया ना बहुत जल्दी डाउन हो जाती है बैटरी तो inverter की बैटरी में पानी हो रहा है खतम तो बस वही देख रहे थे तो अब उसमें पानी डालना पड़ेगा और यहां पे मैंने प्याज डाल दी है प्याज अच्छे से भून चुकिये देखे चावल वगएरा बनाने के बाद उसके बाद यह जो हमने पेंट किया था ना अकबार भी चाकी क्योंकि फर्श गंदा ना हो जाए क्योंकि हम इतने एक्सपर्ट तो है नहीं कि बिना कुछ नीचे गिराए हम सही से कर ले तो इसलिए हमने पेपर भी चा दिया था वह पेप तो उस क्लिपिंग के बाद ये सीधा श्राम के साड़े चार बजे की क्लिपिंग है तो यहाँ पे मैं दूद पलट पतीले में ताकि चाय बना सुप हूँ क्योंकि बाहर वैसे दूद खुला था नहीं तो थैली का दूद मैं पलटने लगी हूँ तो जैसे कि फ्रिज में थैली रखी रहती है हमारे अमूल का दूद आता है तो यह थैली फ्रिज में रखी रहती है तो जो इसमें क्रीम होती है थैली में जमसी जाती है तो थोड़ा सा पानी डाल के मैं इसको अच्छे सा शेक कर लेती हूँ और फिर उसको मैं दूद में ही काम करते हैं कि कितनी एक्टिव नजर आ रही हैं क्योंकि मैंने वीडियो को बहुत जादा फॉर्वारड पर चीज चलती रहती है कि बस इनको दबाते जाओ गया ऐसी वाले आप तो दीरे धीरे काम कर रही है फिर ये तक चाई या T party में इसद्री को स्लू कर दिया था जिते यहां पर Vmin वास करने के लिए रख या यहों और फिर मैं लगा दूंग sunt animat जाड़ू क्योंकि चाय रखने और यह सब करने में पौने पांच का टाइम हो ही गया था तो शाम की जाड़ू दिन चिपने से पहले लगा लेनी चाहिए तो बस मैं जाड़ू लगा लूँगे इतने जाड़ू लगाऊंगे इतने हमारी चाय भी बन के तेयार है तो अभी आ जाएए तो चाय पीने के बाद फिर मैंने लगा देती शाम को मशीन क्योंकि फिर इतने सारे कपड़े हो जाते और इतने मशीन चल रही थी तो मैं शाम के खाने के तयारी भी साथ के साथ करने लगी थी जिसके लिए मैं बनाने वाले जो छोटे साइज के बेंगन आते है न स्रिफ मैं उनको fry करके बनाने मतलब जिस तरीके से मैं बनारी हूँ मुझे नहीं समझा रहा कि मैं कैसे बताओं बस ये छोटे वाले बैंगन मैंने ले लिया है और इनको बीच में से चार कट लगा के मैं कैसे बनाओंगी वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे और मेंडी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना सब कुछ फूरी है, आपका एक पैसा नहीं लगता है अप लाइक करते हैं, तो मोटिवेशन मिलता है, कमेंट करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है और हमें जानने का मौका मिलता है कि आप लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं और क्या सजेशन देना चाहते हैं क्योंकि हम सिर्फ एक वीडियो के माध्यम से एक दूसरे को जानते हैं और जब आप कमेंट करते हैं तभी हमें पता चलता है कि हम अच्छा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो बस यहां पर मैंने बैंगन कट कर लिया और बैंगन को काटते वक्त ना बहुत गौर से काटना पड़ता है क्योंकि कभी-कभी बैंगन काना भी निकलाता है कभी-कभी इसमें केड़े भी निकलाते हैं और इदर ना मैंने सलवार को थोड़ा सा उचा किया है क्योंकि कपड़े पानी में निकालने पड़ रहा है तो फिर वो गीली हो जाती है निचे उसके पहुंचे तो मैंने उपर को टांगी हुई है तो अब इदर जब तक हमारे कपड़े वगएरा हो चुके हैं तो बस कपड तो जब तक हमारे प्याज और लसन अच्छे से भूना मैंने सारे सूके मसाले कटोरी में ले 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 थे वो मैंने डाल दिया जिसमें मैंने हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पौडर, गरम, असाला, नमक और थोड़ी सी कसूरी में थी यह सब मैंने लिया है डालने के बाद मैं तो जब तक हमारी सब्जी बन रही है मैंने इसको ढखके रख दिया गया इसको स्लो करके तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने लगी इसमें नलके की भी फिटिंग इन होने कर दिया है यह सब कुछ इनों ने खुद ही किया है और यह तयार हो चुका है कल बस वाँ पे इसको अधर मैंने बता रोटिया खेथी और तो आज यह गर्म गर्म रोटिया खाने के लिए दई मेली नहीं तो दई नहीं है वरना स्वाथ में दई होती है चाच होती नहीं तो बहुत अच्छा लगता पर कोई नहीं ऐसे भी सब्जी बहुत जाबा देश ची लगता है मुझे अधर में तो बहुत अधर आप एक बड़ जरू ट्राइए जिए और जिन्होंने ट्राइकर रखिये और कमेंटर के जरूर बताईएगा मैंने इसमें आधा निम्बू भी निचोड़ा है बाद में मजलब दो मिनिट इस पुढ़त के शोने बाद मैंने इसमें आधा निम् न में में मिनम्म पुद्व आफ़ बड़न जरू है हम इसमे प्रीय दर यहां पर पार प्लेस कर देंगे और दिम्बू निर्डवाल इसको परापिर निर्दिक ह describing तो यहां पर मैंने दही जमाने के लिए दूद ले लिया है और इसमें अब मैं थोड़ा सा खट्टा डाल देती हूं यह दही होती है दही खट्टा बोलीजे जामन बोलीजे कुछ भी कह देगी पास में रखके डालती है नहीं चपक जाएगा तो सिफ एक चमच वैसे तो इतना सा भी होता है पर मैं एक चमच डालती हूं तो यह मैंने अब डाल दिया थोड़ा सा ओर ले ले लेती हूं बस और इसको अच्छे से मिक्स कर दिया ठीक है और बस अब इसको धग देते हैं यहां से हम और यह दभग दिया और इसके उपर मैं इस चीजह कर दादूआँगी धश्क भी ले ली है मैंने और यह कवर कर दी तो दखी मेने जमा दी है और फोड़ा सा बोल पुलिमना कर लेते हैं तो गरम कर लेते हैं क्योंकि तो गरम कर लेते हैं क्याल सुमकिन है कहा करते हिद के हाच लेटेलो इसी मेरा फलग में उमीद वजन आपको पसंद आयाएं ओल आए तो लाइस का दीजेगा छांधा कें सेलाइग जाएं करते मिलड ह्ती हैं कि और प्लीज जा दो इसेले को सब्सक्राइब कर देगा कल में दिन आप से एक नई वीडियो के साथ नहीं होप, नहीं आईशा, नहीं मंगर नहीं जानी के सब्सक्राइब, मस्त रहें अपना और दुन फामी का दहाने के बबाए, थैंक्स वचिंग, चैमाता दी, प्लीज सपोर्ट कीजे